तो हेलो फ्रेंट्स आईए इस वीडियो में बात करते हैं केन भी जेवल्स की दोस्तो इस स्टॉक में फिर आज अपर सरक्र लग चुका है ये स्टॉक 5% की रैली के साथ 9.78 की प्राइस पे ट्रेड कर रहा है तो बहुती बढ़िया मोमेंटम इस स्टॉक में बना हुआ है जदि लास्ट 5 डेज का डाटा देखें तो लास्ट 3 डे से कांटिनूसली इसमें अपर सरक्र लग रहे हैं ये स्टॉक 10% से भी ज्यादा लास्ट 5 डेज में भाग चुका है तो इस स्टॉक में बहुती बियूलिस टेंड देखने को मिली है ये कांपण एक जवैल्यली सेक्टर की कांपण है तो आएए देख लेते हैं कहां तक इस स्टॉक की रैलिय हो सकती है और अब इस स्टॉक में हमें क्या करना चाहिए नए आयो सबसे पहले फटा फटा हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें और बेल लेकिन का बटन भी दबा दें ताके आने वाले सारे वीडियो का जो दो टीवकेशन है वो आपको मिल जाए क्योंकि दोस्तो इस चैनल में डेटेल अनेलस्स करने के बाद ही हम आपको किसी नवेश की राय देते हैं दोस्तो सबसे पहले केनवी जैवल्स की जून की परफॉर्मेंस देख लो जून कोटर में कामपनी का रेवनु 47% के हिसाब से बढ़ गया है लेकिन दोस्तो आईए इसका टेकनिकल चार्ट समझ लेते हैं क्योंकि दोस्तो जदी हम इसमें नवेश करना चाते हैं तो इसका टेकनिकल अनेलस्स करना बहुत ही जुरूरी है तो उससे पहले इसकी बेलुईशन भी देखेंगे और इस कांपनी का शेर होल्डिंग पैटरन भी देखेंगे शेर होल्डिंग पैटरन देखेंगे तो दोस्तो इस कांपनी के जो परमोटर है उनकी 65.10% की होल्डिंग है तो बहुत भी बड़ी होल्डिंग परमोटर के पास है और रेटेलर के पास 34.90% का स्टेक है तो ये भी दोस्तों इस कामपणी का प्लस पॉइंट है कि प्रमोटरे इस कामपणी में अपना स्टेक नहीं चेंज कर रहे है प्रॉम्दा लास्ट वन येर तो सबसे पहले दोस्तों इसका लास्ट वन येर का चार्ट पैटरन ही देख लो लास्ट वन मत में देखोंगे तो इसमें एक बी शेप रिवर्सल हो चुकी है पहले कांटेनूसली लोर सरकट लग रहे थे लेकिन इस स्टॉक ने 7.30 के रौंड सपोर्ट बना के एक रिवर्सल जुरूर शोग कर दिया है तो ये एक अच्छी इंडिकेशन है जदि लास्ट वन येर का पैटरन देखे तो टेकनिकली देखो दोस्तों इसमें बहुत ही स्टॉंग मेमेंटम फॉर्म हो रहा है क्योंके दोस्तों यहाँ पर देखो इसके जो चार्ट के टॉपस हैं यहाँ तक तो इसके चार्ट में कोई विरिएशन नहीं देखने को मिली थी लेकिन दोस्तों उसके बाद देखो यह जो स्टॉक है एक चैनल फॉर्मेशन जो है बनाता दखाई दे रहा है यहाँ पे देख सकते हो इस चार्ट के जो टॉप्स हैं वो increasing trend शो करते दखाई दे रहे हैं यहाँ पे देखो पहले इसमें rally हुई तो यहाँ पे इसका जो है वो टॉप बना फिर इसमें गिराबट होगी फिर इसमें reversal हुई और यहाँ पे आके फिर इस stock में गिराबट होगी तो यह जो stock है एक trend line को follow करता दखाई दे रहा है यहाँ पे देख सकते हो यह stock की इसकी trend line है और continuously positive momentum है हाँ volatility जरूर ज़्यादा है क्योंकि गिराबट होती है तो यह stock support बना के reversal show करता है अब इस stock में बहुत भड़ी reversal हुई लेकिन यहाँ पे भी इस stock ने अपना जो long term का support था उसको defender कर लिया है और यहाँ पे reversal show कर दिया है तो आने वाले time में जरूर दोस्तों यह stock जो है अपने high trend line की ओर जाता दखाई दे सकता है लेकिन दोस्तों अभी short term में इसमें volatility रह सकती है क्योंकि इसका एक कारण है कि stock की valuations बहुत ज़्यादा दिख रही है PE multiples अभी 225 के round चल रही है तो दोस्तों देख सकते हो high valuations होने के कारण इस stock में थोड़ी volatility और इस stock में आपको आने वाले time में गिरावट भी देखने को मिल सकती है कभी गिरावट होगी कभी rally होगी overall long term का chart pattern इसका बहुत ही बढ़िया है तो जैसे पहले भी हम आपको बता चुकी है इस stock में overall chart में rally ही देखने को मिली हुई है पहली इसकी जो resistance level थी that was around 9.12 उसके बाद गिरावट के बाद फिर एक reversal हुआ फिर इसने 14.53 के round अपना resistance मनाया उसके बाद फिर इस stock ने 15.69 का resistance मनाया तो आप देख सकते हो इसके resistance level जो है वो continuously increase होते दखाई दे रहे हैं तो पहला resistance level इसका जो है वो पार हो चुका है इसमें एक बड़िया momentum फॉर्म हो चुका है 9.12 के round इसका जो resistance था उसके उपर एक breakout आ चुका है दूसरा resistance level इसका 14.69 के round रह सकता है तो आने वाले टाइम में दोस्तों ये stock even 49 तक भी जाता दखाई दे सकता है लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा long term के लिए निवेश करना होगा यहां पर देखो one year के returns बहुत ही बढ़िया है 127% के returns है in the last one year और five years में भी 1300% से ज़्यादा returns है तो long term की इसकी growth बहुत ही बढ़िया है इसने पांच सालों में अपने दिवेश कों का पैसा जो है वो 14 times grow कर दिया है लेकिन दोस्तों अभी भी ये stock थोड़ा over what zone में जरूर दिख रहा है इसलिए lump sum investment ना करते हुए आपको हम यही राए देंगे कि इसमें sip करो average करके दिवेश कर लो average करके क्या होता है दोस्तो average करके आप dip में भी buy करते हो और higher level पे भी जो है वो buy करते हो तो इससे आपका cost average हो जाती है क्योंकि दोस्तों इसकी balance sheet का data देख लो balance sheet जो है वो हम yearly wise चेक करेंगे financial year wise यहाँ पे देख सकते हो financial year 23 में company के total assets 150 million थे total liabilities 13 million थे और total equity देख लो 136 million की है share outstanding 125 million की है तो company के ऊपर एक debt जरूर है लेकिं दोस्तों आप देख सकते हो company की जो liabilities है they are well covered and इस company के पास एक बहुत ही बड़ा cash reserve भी है और साथ के साथ asset reserve भी है तो यह एक अच्छी बात है company की balance sheet strong है तो इसलिए इस stock में आप नवेश के लिए long term के लिए जो है वो सो सकते हो क्योंकि last five years का data देखो क्योंकि दोस्तो quarterly basis पे numbers देखोगे तो volatility ही दिखेगी कभी इस stock में जो है numbers rise कर रहे हैं कभी गिर रहे हैं तो quarter on quarter basis पे जोन quarter के number reduce हो रहे हैं दोस्तो long term के fundamentals देखो कितने intact है last five years में company की income कहां से कहां पहुँच गई है यह चलो total income है total income बढ़ रही है यह एक अच्छी indication है company का business expand हो रहा है company का revenue बढ़ रहा है और इसके कारणी इस company की bottom line में भी improvement देखने को मिली हुई है जबके margin में कोई change नहीं है तो company अपने business को expand कर रही है यह कच्छी बात है इसलिए अब next September quarter पे focus करना होगा क्योंके दोस्तो जबैलरी सेक्टर की company है आने वाले time में इस company की demand बढ़ेगी September में क्या होगा क्योंके दोस्तो क्या होता है September से जो इनली क्या होता है कि जो festival season है वो शुरू हो जाता है marriage season शुरू हो जाता है festival season हो जाता है वहाँ पे जाके जबैलरी की जो demand है वो बढ़ जाती है तो next दो तीन quarter इस company के लिए बहुत ही बढ़िया रह सकते हैं इस बार covered भी नहीं है और Indian economy में भी अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही है तो आने वाले time में इस stock में अच्छे growth के chances है हाँ ये जरूर है कि आपको थोड़ा सा इस stock में average करके नवेश करने की हम राइ देंगे तो जो resistance हमने आपको बताया है अब next इसका जो resistance है वो 10 के round and 14 के round आपको देखने को मिल सकता है so lower support level जो हम आपको बता चुके है 7.73 का एक बहुत ही strong support zone है यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर भी इसने 7 का support बनाया यहाँ पर फिर इस stock ने 7 का जो level है उसको defender करते हुए एक reversal चो कर दिया है करते है करते है